दिल्ली के चान्नी चौक में इस दिद भागिरत प्लेस की एलेक्ट्रोनिक मार्केट में 24 नॉम्बर राद भीशन आग लग गई तेज लप्टों में करोडो रुपे का माल जलकर खाक हो गया है और आज हम इसी के बारे में जानेंगे की आग कैसे लगी, क्यों लगी और किस वज़ा से इस आग को बुजाने में इतनी देर हो गई और आप देख रहे हैं स्पेस स्टोरीज चान्नी चौक की तंग गलियों में एक बार फिर सीख पुकार मची पिछले तीन महीने में दूसरी बार ऐसा हुआ इस बार लप्टे उटी भागरत प्लेस के लेक्ट्रोनिक्स और लाइट्स मार्किट में 24 नॉब्बर रात यहां बीशन आग लगी देखते ही देखते आग आसपास की इमारत में भी फैलने लगी मौके पर दमकल की 40 से ज़ादा गाडिया लगानी पड़ी हर तरफ आग ही आग थी और आसमान में काला दुआ वैपारी अपना माल बचाने की हर संबब कोशिश में लगे थे और दमकल करमचारी आग बुजाने में खोरन बिजली काड़ दी गई ताकि आग का परसार रोका जा सके चानी चौक वैसे भी काफी कंजस्टिट एरिया है जिसकी वज़ा से आग पर काबू पाना और भी जादा मुश्किल था तंग गलियों की वज़ा से आग बुजाने में दिक्कत आ रही थी उपर से रात में पानी खतम हो गया मेट्रो स्टेशन में अन्य जगाओ से पानी लाकर आग बुजाई जा रही है करोड रुपे का नुकसान होने की खबर है भागिरत प्लेस मार्किट में आग बुजाने काम शुकरवार सुबह भी जा री था काफी हद तक आग काबू में आ चुकी थी मगर कुछ दुकाने बाद में भी धगत रही थी आग की वज़य एक शौट सर्किट था रात करीब 8 बचे आग लगी आग जब पैकेजिंग मैटरियल के पास पहुची तो उसमें विसफोट हुआ और तेज लप्टे उठने लगी दिल्ली फायर सर्विस के अनुसार गुरुआर रात करीब 9 बच के 20 मिनट चानली चौक की दुकान पर 1868 नमबर में आग लगने की सूचना मिली यह दुकान भागिरत पिलेस में गुरुदवारे के पास है दमकल विबाग के अधिकारियों के अनुसार गंटे भर के बीतर आग आसपास की इमारतों तक फैल गई और इसे गंबीर मान लिया गया जब फायर टेंडर्स मौके पर पहुचे तो पूरा बजार धुए के मोटे गुवार में दवा था रात के अंदेरे में नारंगी लप्टे साफ दिख रही थी शुरू में तो दो दुकानों में लगी आग पडोस की तीन चार इमारतों तक पहुच गई हर इमारत में 25 से 30 दुकाने है तंगलियों की वज़ए से फायर फाइटर्स को गाड़ियों को रिवर्स करने परिशानी आए जिसकी वज़ए से पुलिश को स्थानने लोगों की मदद लेनी पड़ी सजावट के लिए लगाए गए बॉल्डर्स को अटा कर रास्ता बनाया गया ताकि दमकल की गाड़िया रिवर्स हो सके जिसकी वज़ए से यहां भी समय लगा आग बुजाने के लिए वेपारी दमकल करमचारियों से अपनी दुकाने बचाने के लिए गोहार लगाते दिखे इलाके के वेपारी लगातार सरकार से ऐसे आग पर काबु पाने के लिए कदम उठाने की गोहार करते रहे है उन्होंने कहा कि वेपारियों ने दो सुजाव दिये पहला कि यहाँ वाटर की लाइन लगाई जाए और तन गलियों में बोरवेल हो ताकि आग भी रोकी जा सके और दमकल की गाड़ियों को पानी भी सब्लाई हो सके दूसरा सुजाओ तारो के मकड़जाल की ठीक से जाचका है अगर आपको यह हमारी वीडियो पसंद आई तो लाइक करें शेयर करें और सब्सक्राइब करें और देखते रहें स्पेस स्टोरीज